नमस्कार, मैं हूं साहेब अली और आप देख रहे हैं live cities dot in. Araria जिले के Jokihat विधानसभा सीट के लिए राजद ने अपना उम्मीदवार चुन लिया है। बड़ी खबर यही है कि राजद ने जिसने अपना उम्मीदवार बनाया है वो Taslimuddin के सबसे छोटे बेटे मोहम्मद शहनवाज हैं। इस सीट को लेकर के Taslimuddin के परिवार में काफ़ी दिनों से घमासान चल रहा था। सरफराज आलम जो कि Taslimuddin के बेटे हैं, अब राजद से वो सांसद बन चुके हैं। उनके बेटे मोहम्मद आमिर और Taslimuddin के छोटे बेटे मोहम्मद शहनवाज के बीच में टिकट को लेकर के मारामारी चल रही थी। दोनों ही एक दूसरे के खिलाफ में थे, दोनों ही राजद से टिकट चाहते थे। सोशल मीडिया पे काफ़ी मोहम्मद आमिर का प्रचार प्रसार हो रहा था कि उन्हें टिकट दिया जाएगा, लेकिन राजद ने आखिरकार Taslimuddin के छोटे बेटे को मौका दिया है Jokihat विधानसभा सीट से चुनाव लड़ने का। आपको बता दें कि Jokihat विधानसभा सीट जो है वो सरफराज आलम के एमपी बनने के बाद खाली हो गई थी, जिस पर अब उपचुनाव कराया जा रहा है। सरफराज आलम को आप जानते ही हैं, सरफराज आलम Taslimuddin के बड़े बेटे हैं। वो जदयू से चुनाव लड़े थे Jokihat विधानसभा सीट पर, जिसमें उन्होंने बम्पर जीत हासिल की थी। उसके बाद फिर वो जदयू छोड़ राजद में शामिल हो गए। राजद ने उन्हें एमपी का टिकट दिया अररिया सीट से, जो कि वो जीत भी गए और वो अब सांसद बन चुके हैं। उसी खाली सीट पर अब चुनाव होने जा रहे हैं। इस उपचुनाव के लिए नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है चुनाव आयोग की तरफ से। 28 मई को वोटिंग होनी है और 31 मई को इसकी काउंटिंग भी हो जाएगी। अब आपको बता दें कि जो Jokihat सीट है वो राजद का गढ़ माना जाता है। इसमें अब देखना होगा कि जो सरफराज के छोटे बेटे को टिकट नहीं दिया गया है मोहम्मद आमिर को, और शाहनवाज को टिकट दिया गया है, तो कहीं परिवार का कला और तो नहीं बढ़ता, क्या कुछ होगा आगे हम आपको अपडेट देते रहेंगे। आप हमारे साथ बने रहिए। लाइव सिटीज़ के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसके साथ ही साथ आप हमारे Facebook पेज को भी लाइक करिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें।